नमक कार दोस्तों आज हम यह interesting problem solve करेंगे under root of x plus under root of negative x is equal to 2 यह काफी interesting problem है इसके बारे में क्यों interesting है इसके बारे में कभी आओ बात करेंगे बट आज इसका solution देखते हैं it's actually pretty simple तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले दोनों sides को हम square कर लेते हैं तो हमें मिलेगा apologies तो हमें मिलेगा under root of x plus under root of minus x ka whole square is equal to 2 a square is under root of x square plus b square b है under root of negative x ka square is equal to 2 ka square जो की है 4 sorry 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 plus 2ab 2 a हो गया under root of x and b हो गया under root of negative x is equal to 2 square हो गया 4 अंडर root of x का whole square हो गया x अंडर root of negative x का whole square हो गया minus x तो प्लस माइनस माइनस प्लस 2 अब अंडर root of x and under root of negative x दोनों को एक single अंडर root के अंदर हम ले जाते हैं तो यह हो गया x into negative x is equal to 4 यह दोनों कट गए टार 2 और हमारे पास बच्छा 2 अंडर root of minus या negative x square is equal to 4 इसको हम देख सकते हैं दोनों साइट्स को हम अगर 2 से डिवाइड कर दें तो negative x square is equal to 2 अब दोनों साइट्स को फिर से square कर लीजें तो हमारे पास left hand side पर आता है negative x square is equal to 2 को square हो गया 4 दोनों साइट्स को minus 1 से multiply कर लेंगे तो x square is equal to minus 4 which means x is equal to अंडर रूट माइनस 4 इसका मतलब हुआ कि आईदर x is equal to अच्छा चली एक स्टेप और दिखाते हैं ताकि बिल्कुल ही क्लियर हो जाहिए तो कि इसकी आपने हैं सो इसकी एकल टो इंडर रूट रूट फोट जो इन दिखाते हैं थैक्श बींस एक्स इसकी एकल टो आइधर अंडर रूट फोट फोट रूगा या तो प्लस तो सब्सक्राइब करें अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक का बटन दबाईए बैल आइकन सब्सक्राइब आपको उसकी जानकारी दुरत में जाए देखने के लिए धन्यवाद जय हिंद जय भारत